हेलो नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel sandeep Dubey Cgpsc में। आज हमने CGSI के लिए एक 100 प्रश्न का सेट लगाया है। अगर आपने नहीं देखा तो कृपया करके चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाकर उसको देख लीजिए। मैंने उसके बाद बोला था कि मैंने हिंदी और छत्तीसगढ़ी से संदर्भित लगभग 50 से 100 प्रश्न लाऊंगा, तो इसमें हम लोग 70 से 75 प्रश्न देखेंगे, जिसमें हिंदी के प्रश्न स्टैटिक रहेंगे, डायरेक्टली प्रश्न आंसर, और छत्तीसगढ़ी के ऑब्जेक्टिव रहेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि CGSI के लिए जितने भी महत्वपूर्ण सेट हैं ये आपको कारगर सिद्ध करेंगे। साथ ही ये जितने भी प्रश्न हैं ना, वो सिर्फ न केवल CGPSC के लिए, CGSI के लिए, बल्कि CGPSC, CGVyapam और जितने भी हिंदी के सब्जेक्ट आते होंगे कोई भी एग्जाम में, बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से। जिन शब्दों के अंत में अ आ जाए उसे क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं अकारांत शब्द। ठीक है, नोट करना, जिसको आपको लगता है इसको नोट करना चाहिए। क्विकली देखेंगे, कोशिश करेंगे कम समय में ज़्यादा प्रश्न कर सकें। हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन सा है? तो आपको पता होगा ये है अ अम, इसका ध्यान में रखना ही है आपको। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। हंस में लगा जो बिंदु है, ठीक है, चिन्ह क्या कहलाता है? तो ये क्या कहलाएगा भाई? अनुस्वार कहलाएगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण सेट है, एक बार पूरा देखना, इसकी बिना स्किप करें। चांद शब्द में लगा जो चांद है ना, ये वाला मात्रा चिन्ह क्या कहलाता है? अनुनाशी। तो याद रखना, जब बिंदु लगता है तो अनुस्वार और चंद्र बिंदु लगता है तो अनुनाशी। ओके, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण है। ये आपको ऑब्जेक्टिव फॉर्म में मिलेगा, लेकिन हम लोग यहाँ पर सिर्फ प्रश्न आंसर देख रहे हैं। जिन शब्दों के उच्चारण किसी भी प्रकार का विकार या परिवर्तन नहीं होता, ठीक है, तो वो क्या होगा? वो होगा तत्सम शब्द, जो सीधा संस्कृत से लिया गया है, तो इसको ध्यान में रखना। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं कि क्रिया के होने के बोध कराने वाले शब्द को क्या कहते हैं? तो भैया क्रिया का होना का बोध ही तो क्रिया है ना भाई। क्रिया, क्रिया को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? वर्ब। याद रखना एक ट्रिक, दुनिया का हर वो शब्द जिसके लास्ट में ना आ जाए क्रिया होता है। जैसे खाना, पीना, खेलना, घूमना, जाना, आना, बैठना, ना जहां दिखे वो क्रिया कहलाएगा। ठीक है, भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान किससे प्राप्त होता है या किससे होता है? तो भैया शुद्ध रूप का ज्ञान कब होगा? जब आप व्याकरण का सही प्रयोग करेंगे। जैसे राम खाना खाता है, राम खाना खाता है, ठीक, तो ये क्या व्याकरण का शुद्ध रूप है। तो व्याकरण के नियम के आधार पर ये शुद्धता का परिचय परिचायक होता है। दसवां नंबर का प्रश्न देखते हैं कि हिंदी में लिंग का निर्धारण किससे होता है? तो हिंदी में लिंग का निर्धारण संज्ञा से होता है। संज्ञा कितने प्रकार के होंगे? 5 प्रकार के, इसको भी ध्यान रखना, आगे देखेंगे। क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं? तो क्रिया के मूल रूप को क्या बोलते हैं? धातु, ध्यान में रखना। सर्वनाम के साथ प्रयुक्त होने वाली विभक्तियां क्या कहलाती है? तो ये जो विभक्ति है उनको संश्लिष्ट विभक्ति कहते हैं।
आगे देखते हैं, हिंदी में कारक कितने प्रकार के हैं? तो ये आठ प्रकार के हैं। कर्ता ने कर्म को, ठीक है, कर्ता ने कर्म को, करण से, संप्रदाय के लिए, अपादान में, अधिकरण में या पर, अधिकरण, संबंध और विस्मय आदि। इस प्रकार से कितने प्रकार के होंगे ये? आठ प्रकार के, ध्यान में रखना। बल्कि एक और याद रखना, संस्कृत में सात प्रकार के होते हैं, ठीक है। संज्ञा के कितने प्रकार होते हैं? तभी मैंने बताया पांच प्रकार। कौन कौन सा देख लेते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा जैसे राम, जातिवाचक संज्ञा राम एक लड़का है ते राम उसका जाति है, मतलब लड़का, लड़का राम का जाति है, ठीक है। फिर भाव, प्रेम, करुणा, औचित्य, मिठास, ये सब भाव है। समूह जैसे बर्दी, छत्तीसगढ़ी में बर्दी बोलेंगे ना, या फिर वर्ग, ठीक है, टीम, ये जितने शब्द आ जाएंगे ना भाव समूह है। और एक होता है द्रव्यवाचक संज्ञा। तो कैसे, जैसे समझ लीजिए सोना, चांदी, लोहा, लकड़ी, कपास, ये सब क्या है, ये हो जाएगा द्रव्यवाचक संज्ञा। आगे देख, और अगर ये वीडियो आपको पसंद है ना तो कृपया करके सब्सक्राइब करके ही जाइएगा और वीडियो को लाइक करके अवश्य जाइएगा दोस्तों। पंद्रहवें नंबर का प्रश्न है कि वे शब्द जो विशेषण की भी विशेषता बताए क्या कहलाता है? प्रविशेषण। जैसे राम बहुत अच्छा लड़का है, तो राम अच्छा लड़का है तो अच्छाई की भी अच्छाई बता रहे हैं, तो बहुत, ये हो जाएगा प्रविशेषण। सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं या किसे कहते हैं, आप मेंस में भी राइटिंग कर सकते हैं। देखिए, सर्वनाम वे शब्द होते हैं जो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाते हैं। ये कितने प्रकार के होंगे ध्यान में रखना, छह प्रकार के होते हैं। उदाहरण के साथ समझते हैं। यह, वह, वे, उनका, इनका, इन्हें, ये सब संज्ञा के सर्वनाम के उदाहरण हैं। सर्वनाम के भेद कितने होते हैं? छह। पहला कौन सा है? पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा निश्चयवाचक सर्वनाम, तीसरा अनिश्चय, चौथा प्रश्न, पांचवा संबंध और छठा निज। पुरुष में तीन प्रकार के होते हैं, उत्तम पुरुष, ठीक है, उत्तम पुरुष, मध्य पुरुष और अन्य पुरुष। क्या अन्य पुरुष? उत्तम पुरुष क्या होगा? जो खुद के लिए, जो जैसे मैं, हम। मध्यम पुरुष तुम, आप, और अन्य यह, वह, इस प्रकार से उसको ध्यान में रख सकते हैं। निश्चय, ये राम का घर है, यह, वह, ऐसे करके आप बताएंगे, यह पास के लिए, वह दूर के लिए। अनिश्चय, कोई आ रहा है, कोई अनिश्चय मतलब जिसकी निश्चितता का अभाव हो या फिर उसके बारे में पता ना हो। प्रश्न, तुम क्या करते हो, तुम क्या करते हो, तुम क्या, क्या, किन्हें, कौन, ये सब ना। संबंध, जो करेगा सो भरेगा, सो भरेगा, ये संबंध को बता रहे हैं। निजवाचक सर्वनाम, निजवाचक यह मेरा घर है या फिर मैं अपना काम स्वयं ही कर लूंगा, तो ये निजवाचक सर्वनाम है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्रिया किसे कहते हैं? जिस शब्द में किसी काम के करने का बोध हो क्रिया कहलाता है। जैसे खाना पीना, हंसना, रोना, बैठना, तो ये सब ध्यान में रखना। क्रिया के कितने प्रकार होते हैं तो याद रखना, ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में बन सकता है, दो प्रकार, तीन प्रकार, चार प्रकार, पांच प्रकार, तो इसका आंसर आप हमेशा लगाना दो प्रकार के होते हैं क्रिया। एक होते अकर्मक क्रिया, एक होता है सकर्मक क्रिया, जिसमें कर्म हो, जैसे राम आम खा रहा है, राम आम खा रहा है, खा रहा है तो कैसे पहचानेंगे राम क्या खा रहा है, तो राम आम खा रहा है। तो इस प्रकार से आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। अकर्मक क्रिया, पक्षी उड़ रही है, इसमें अकर्म है कि इसमें कर्म नहीं बताया, पक्षी उड़ रही है तो पक्षी क्या कर रही है, ऐसा नहीं, पक्षी क्या उड़ रही है, किसे उड़ रही है, तीन प्रश्न पूछना, क्या, किसे, क्यों। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं कि काल कितने प्रकार के होते हैं। तो सामान्यतः हिंदी में काल तीन प्रकार के होंगे, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल। वर्तमान काल कितने प्रकार के होंगे, भूतकाल कितने प्रकार के होंगे और भविष्य काल। आप कृपया करके कमेंट में इसका आंसर बिल्कुल बताइएगा। ठीक है, श वर्ण का उच्चारण कौन सा स्थल है? देखो तालु। व्यंजन, वर्ण के बारे में अगर मैं बात करूं, ज़्यादा इसमें डिटेल नहीं करेंगे। वैसे तो एक होता है स्वर व्यंजन, एक होता है स्वर और व्यंजन, दो प्रकार के होते हैं वर्णमाला में। ठीक है, स्वरों की संख्या तेरह और व्यंजन कितना है उनतालीस। व्यंजन अपने आप में पांच प्रकार के होते हैं, क वर्ग, ट वर्ग, च वर्ग, प वर्ग, त वर्ग। तो ये जो है ना तालु, तो श का उच्चारण याद रखना तालु। ठीक है, और इसको ज़्यादा डिटेल नहीं करेंगे, बाद में देख लेंगे। वर्ण, वर्ण, वर्ण जो व है ना का उच्चारण स्थान बताना है। तो दंत, दंत और ओष्ठ आपस में जब मिलेंगे ना तो वो ऐसे करके उच्चारण होगा, तो ये दंतोष्ठ होगा। ड़ का उच्चारण ये राक्षस समूह के अंतर्गत आता है, या मूर्धन्य बोल सकते हैं, या बोल सकते हैं ट वर्ग, ट ठ ड ढ ड़ अड़ा, ट ठ ड ढ ड़ अड़ा। तो इस प्रकार से आप इसको ध्यान में रख सकते हैं, कंठ ना। ओके, क वर्ग का उच्चारण दृष्टि है, उच्चारण की दृष्टि क्या है, कंठ। ठीक, इसको ध्यान रखना। देखिए यहाँ पर ना ये अंतर है ना, इस अंतर को आप थोड़ा स्पष्ट करके रखिएगा। वर्ग में द्वितीय और चतुर्थ व्यंजन को क्या कहा जाता है? जैसे क हो गया, क ख ग घ, सॉरी घ, वन मिनट ना, क ख ग घ अंगा। ठीक है, तो देखिए दूसरा और चौथा ये होता है महाप्राण, बल्कि पहला, तीसरा और पांचवा ये होता है अल्प प्राण। इसको बोलने में कम समय लगता है, जैसे क घ अंगा ख ग ऐसे करके उच्चारण करके आप देखिएगा। ए और ए का उच्चारण स्थल क्या है? तो ए और ए का उच्चारण स्थल है कंठ तालु, कंठ प्लस तालु। ठीक है, ए का संयोग ए कैसे बनेगा भाई? तो अ और ई के योग से ए बनेगा और ई के योग से ए बनेगा। तो इस प्रकार से इसको ध्यान में रखेंगे। घ का उच्चारण बताना है तो ये क वर्ग का समूह है, क ख ग घ अंगा, तो घ मतलब कंठ। ठीक है, वर्ण के प्रथम, तृतीय और पंचम वर्ण को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं अल्प प्राण। ठीक है, एक होता है घोष भी याद रखना, घोष और अघोष, घोष और अघोष, अघोष। ठीक है, तो घोष क्या होंगे? देखिए पहला दूसरा घोष होंगे और तीसरा चौथा पांचवा अघोष होगा। जैसे क ख ग घ अंगा, तो ये पहला और दूसरा क्या होगा? अघोष। क ख घ अंग ड़, ये जो होगा घोष होगा। इसको ध्यान में रख सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? ठीक है, मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? तो ये दो प्रकार के होते हैं, दीर्घ और ह्रस्व। ठीक है, सर्वनाम के साथ प्रयुक्त होने वाली विभक्ति क्या कहलाती है? संश्लिष्ट। जैसे हमने देखा, एक क्वेश्चन दिया उसको आपको बताना है कि एक अकर्मक है, सकर्मक है या द्विकर्मक है, ऐसा प्रश्न आएगा। शिक्षक विद्यार्थी को हिंदी पढ़ाता है, तो इसको आप द्विकर्मक कैसे पहचान सकते हैं? वैसे तो आपको पता होगा, लेकिन एक बार देख लीजिए, रिवीजन हो जाएगा। शिक्षक किसे हिंदी पढ़ाता है, पहला प्रश्न हुआ। शिक्षक विद्यार्थी को क्या पढ़ाते हैं, तो इस प्रकार से दो प्रश्न दो आंसर, तो ये द्विकर्मक। मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है, तो ये उत्तम पुरुष सर्वनाम है। सर्वनाम कितने प्रकार के होंगे भाई? छह। मानव शब्द का विशेषण बताना है, तो मानव शब्द का विशेषण होगा मानवीय। चिड़िया आकाश में उड़ रही है, इस वाक्य में आपको उड़ रही है किस प्रकार का है बताना है। तो देखिए, अगर मैं बात करूं, वाक्य दो प्रकार के हों, क्रिया दो प्रकार के होते हैं, सकर्मक और अकर्मक। अब एक बात बताइए, चिड़िया आकाश में क्या उड़ रही है, तो कोई उत्तर मिला आपको? नहीं मिला। तो याद रखना, जिसका उत्तर ना मिले वो होगा अकर्मक। ओके। पशु शब्द का विशेषण, पशु शब्द का विशेषण होता है पाशविक। नेत्री शब्द क्या है? तो नेत्री शब्द का, सॉरी, नेत्री शब्द का स्त्रीलिंग या पुल्लिंग, सॉरी पुल्लिंग, नेत्री शब्द का पुल्लिंग बताना है आपको। तो नेत्री शब्द का पुल्लिंग होता है नेता, इसको ध्यान रखना महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न देखते हैं कि उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा, तो ये उत्कृष्ट। काम का तत्पुरुष रूप क्या है? काम का होगा कर्म। दूध का तत्पुरुष तत्सम बताना है, एक्चुअल ना, तो काम का तत्सम बताना है तो कर्म होगा, और दूध का दूध्य। ठीक है। प वर्ग उच्चारण के स्थान पर किस भाग में आता है? ओष्ठ। प फ ब भ म, प फ प फ ब भ म, इस प्रकार से उसको ध्यान में रख सकते हैं। च छ ज झ अंगा व्यंजनों के उच्चारणों का व्यवहार के आधार पर क्या नाम दिया गया है? तो ये च वर्ग है, और च वर्ग को बोलते हैं तालु, क्योंकि जब हम च बोलते हैं ना तो हमारा जीभ तालु से टकराता है, च छ ज झ अंगा ऐसे करके। तो इस प्रकार से आप इसको ध्यान में रखेंगे। मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? तो मुझे उत्तम पुरुष सर्वनाम है। अगला प्रश्न है कि वह धीरे धीरे आ रहा है, इस वाक्य अवयव में किस भेद के अंतर्गत आएगा? देखिए, वाक्य भेद का एक होता है क्रिया विशेषण, तो वह धीरे धीरे आ रहा है, क्रिया की विशेषता बता रही है, कैसे आ रही है, वो धीरे धीरे आ रही है या आ रहा है, तो ये क्या है? क्रिया विशेषण।
मानव शब्द का विशेषण मानवी। चिड़िया आकाश में क्या उड़ी है? अकर्मक है ये, ऐसा करके ध्यान में रखिए इसको। बुढ़ापा एक प्रकार का अभिशाप है, इस वाक्य में बुढ़ापा क्या है? बुढ़ापा भाववाचक है, ध्यान में रखना। आलस्य का विशेषण क्या होगा? आलसी। प्रवृत्ति का विलोम शब्द होगा निवृत्ति। अतरंग का विलोम शब्द क्या होगा? बहिरंग। और गुप्त का विलोम शब्द क्या होगा? प्रकट। इस प्रकार से हमने पचास प्रश्न देखा। अब छत्तीसगढ़ी के भी पचास बीस प्रश्न देख लेते हैं ताकि आपको ये सेट बहुत अच्छा लगे, आपके लिए यूजफुल रहे। अब हम लोग हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे पंद्रह से बीस। अच्छा लगेगा तो कृपया करके वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अच्छा, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए रहेगा ना तो कृपया करके डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर इसका पीडीएफ अपलोड कर दूंगा। कौन सी छत्तीसगढ़ी बोली नहीं है बताना है। बैगानी, लोंधाती, बिंझवारी और सदरी। तो बैगानी बैगा की है, ठीक है, बिंझवारी बिंझवार की है, सदरी सदरा जनजाति की है। तो ये जो लोंधाती है ना, ये छत्तीसगढ़ी बोली नहीं है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ ही शब्द पालन का अर्थ प्रदर्शित करने वाला सही विकल्प को आपको चयन करना है। या सिंचित क्षेत्र की भूमि है, या पालथी लगाकर बैठना, या दीवार के बचाव के लिए थोड़ा छप्पर, या अरहर के डंडल से बनी छत। तो याद रखना पलान मतलब क्या होता है। पलान एक्चुअल में क्या होता है, जो सिंचित क्षेत्र की भूमि है ना, उसको छत्तीसगढ़ी में पलान कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, दिए गए वाक्यों में पूर्ण सकर्मक वाक्य को आपको चयन करना है। अच्छे से प्रोनाउंसिएशन करके पढ़ना। राम ह आमा खात रहीस, पहला। टूरी ह अपन दाई ला ओढ़ना दीस। मैं हर ओ साधु ला चोर समझ पारेव। अगला देखना क्या लिखा है कि रामू ह अपन ददा ला चार ठन रुपया दीस। तो बताना इसमें पूर्ण सकर्मक। तो इसका आंसर मैं बता देता हूँ, कहीं नोट डाउन करके रख लेना कि राम ह अपन राम ह आम खात रहीस। कैसे प्रश्न पूछ सकथन, राम ह का खात रहीस, तो बोली आम खात रहीस। राम आम ला का करत रहीस, तो खात रहीस। तो कुल मिला के सकर्मक के पूर्ण रूप हुआ कि नहीं, तो इसको छत्तीसगढ़ी भी मैं बोलूंगा ना, तो इसको आप ध्यान रखना, ठीक है। अगला प्रश्न बताना है कि अधिकरण तत्पुरुष समास का उदाहरण कौन सा है छत्तीसगढ़ी में ना। अब मैं छत्तीसगढ़ी के साथ बात करता हूँ। भत खौहा पहला, बन मानुस दूसरा, माल गोदाम तीसरा, सरगबर वासी। देखना अगर मैं तत्पुरुष समास के बारे में बात करूँ तो तत्पुरुष अधिकरण तत्पुरुष ना, तो अधिकरण ला ले या ला ऐसा टाइप से ना। देखो सरग ले बासी, सरग इसको ऐसे समझ सकते हैं, इसका आंसर आएगा डी, सरग मा, सरग मा बासी। बासी बासी मतलब क्या होता है, जो रात के भोजन को बचाकर उसमें पेय या पानी डाल देते हैं तो उसको बासी कहते हैं। तो सरग मा बासी, तो ये अधिकरण तत्पुरुष का उदाहरण है, नोट डाउन करके लिखना इसको।
आपको बताना है कि कुछ युग्म दिए हुए हैं, उसको ये बताना है कि इनमें से कौन सा गलत है। देखते हैं। भलूक, भलूक मतलब बल्कि, बिल्कुल सही है। सन, सन मतलब होते समान, एकरे समान हैगा। चिटिक, चिटिक मतलब थोड़ा थोड़ा, बिल्कुल सही है। लटपट, सचमुच। अच्छा एक बात बताना, लटपट मतलब क्या होता है? ले दे के हो इसका एक काम हो, लटपट में हो, लटपट ले दे के, ले दे के। तो सचमुच मतलब क्या होते? सचमुच मतलब होते सही। तो एक कौन सा आंसर गलत है भाई? तो एक डी आंसर गलत है, इसको एक ध्यान ना रखो। थोड़ा छत्तीसगढ़ी बोलने में दिक्कत हो रहा है, लेकिन ठीक है, कोशिश करेंगे। छत्तीसगढ़ी शब्दों में प्रयुक्त सही देशज ऊपर उपसर्ग युक्त शब्द कौन सा है? तो इसका आंसर मैं आपको बता दूं, छत्तीसगढ़ी शब्दों में प्रमुख देशज उपर्युक्त शब्द को बताना है ना, तो अच्छा इसका आंसर होगा दरचूरा, दरचूरा, ऑप्शन नंबर सी। अचरा मारना छत्तीसगढ़ी में मुहावरे का अर्थ क्या होता है? देखिए इसका आंसर होता है टोना करना, ऑप्शन नंबर ए, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न है कि मुड़ी गड़ियाना छत्तीसगढ़ी मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो मुड़ी गड़ियाना मतलब छत्तीसगढ़ी में क्या होता है पता है? लज्जित होना, जिसको शर्म लग जाए, जो अपने गलत कामों के कारण लज्जित हो जाए, वही होता है मुड़ी गड़ियाना। अगला प्रश्न देखते हैं, छत्तीसगढ़ी पहेली में अलार दे दुलार दे लेके कचार दे का अर्थ क्या होगा? इसका वो अर्थ होता है छेना, जो गोबर से निर्मित होता है, जिसका प्रयोग हम लोग बायोमास के रूप में करते हैं, ईंधन के रूप में करते हैं, चूल्हा जलाने के लिए करते हैं, ये सब ध्यान रखना। पन्ही मतलब भी देख लो भैया, पन्ही मतलब होता है जूता, जिसको हम पहनते हैं ना, वही पनही, बरसात के दिनों में। और करचुल मतलब वो खाना बनाते हैं ना, तो उसको निकालने का एक प्रकार से बोल सकते हैं, एक प्रकार से आ, उसके सपोर्ट में आता है भाई। अगला प्रश्न है, सॉरी अगला प्रश्न है कि मात्रा के आधार पर स्वर मुख्यतः कितने प्रकार के हैं? देखिए अगर मैं बात करूं मात्रा के आधार पर स्वर दो प्रकार के होते हैं, ह्रस्व और दीर्घ। अगला प्रश्न देखते हैं, उद्धार का सही संधि विच्छेद करना है, तो इसका आंसर होगा उत्धन हार। अगला प्रश्न देखते हैं, मोती शब्द किस वर्ग के अंतर्गत आता है? स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है कि नापुंसक लिंग है कि उभयलिंग है? तो इसका आंसर होगा जो मोती शब्द है ना, वो एक प्रकार का पुल्लिंग शब्द है। अगला प्रश्न है, चांदी वाली थाली या किस कारक का उदाहरण है? कारक आठ प्रकार के होते हैं, ठीक है, संस्कृत में सात, छत्तीसगढ़ी में भी आठ, इसको ध्यान में रखना। देखिए थाली वाली, कौन सी वाली थाली? थाली वाली, थाली वाली थाली मतलब चांदी वाली थाली, तो संबंध को बता रहे थे, इसका आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर सी, संबंध कारक।
अगला प्रश्न है, यह कोई नया काम नहीं, यह सर्वनाम किस सर्वनाम का उदाहरण है? तो ये बताना, ये निश्चयवाद, निश्चयवाचक सर्वनाम। जहाँ यह दिख गया ना तो यह निश्चय है, कोई आ जाता या कुछ आ जाता तो अनिश्चय हो जाता। प्रश्नवाचक, क्या यह काम मेरा है, तो यहाँ पर प्रश्नवाचक। इस प्रकार से इसको ध्यान में रख सकते हैं। अगला प्रश्न है कि कौन सा शब्द स्वर्ण का पर्यायवाची नहीं है? तो स्वर्ण, हाटक मतलब स्वर्ण होता है, बिल्कुल, हिरण्य मतलब भी स्वर्ण होता है, और जात रूप मतलब स्वर्ण होता है। पन्नग मतलब स्वर्ण नहीं होता है। ये आपके लिए प्रश्न है कि कृपया करके कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताइए कि पन्नग मतलब क्या होता है। अगला प्रश्न है कि जो मुकदमा दायर करता है उसे छत्तीसगढ़ी में क्या बोलते हैं, फिर छत, मतलब क्या बोलते हैं? तो ये वादी होते हैं, वादी ही मुकदमा दायर करता है। कागज काला करना का हिंदी मुहावरे का अर्थ क्या होगा? देखो, कागज काला करना मतलब होता है बिना मतलब कि कुछ लिखना। ये सफेद कोरा कागज है, उसमें कुछ लिख रहे हो, काला कर रहे हो, तो ये इसको समझ सकते हैं। सिर्फ दो ही प्रश्न बचे। जिन ढूंढा तीन पहिया पहरे पानी पैठ, कहावत का अर्थ क्या होगा? परिश्रम का फल मिलना, ऑप्शन नंबर डी। Chhattisgarhi क्रिया विशेषण नहीं है, जी हाँ है, तत्का है, अभीच, अभीच मतलब अभी, तत्का मतलब कतका, जी हाँ मतलब जहाँ, तुहर मतलब तुम लोग का। तो देखना इसका आंसर होगा क्रिया विशेषण नहीं है, तुहर। तो इस प्रकार से ये सेट कंप्लीट होता है। इसके बाद एक आख सेट और लाएंगे मुहावरे और उसके लेखक जो छत्तीसगढ़ी लेखक से संबंधित। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। God bless you all.